नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 17 सितंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की चौदहवीं तिथि है, नक्षत्र शततारका है, योग धृति है। दिन का जो करण है वो वनी है और जो रात का करण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट से लेकर एक बजकर बावन मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। इस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट से लेकर चार बजकर छप्पन मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर उनचास मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ युति योग करने जा रहा है, बुध के साथ प्रतियोग करने जा रहा है और गुरु के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आपको अच्छे लाभ मिल सकते हैं, लेकिन खर्चों के ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। कार्य क्षेत्र के सिलसिले में आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, उससे रिलेटेड बहुत ज्यादा बिजी आज के दिन आप हो सकते हो। उसी प्रकार घर के जो लोग आपके उम्र से छोटे होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। खास करके आज के दिन महत्वपूर्ण काम होते हुए नजर आएंगे। अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं ले-, लेना। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। खर्चे के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके जो खर्चे हैं उस पर भी थोड़ा नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। अनवांटेड खर्चे आज के दिन ज्यादा हो सकते हैं। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप एक अष्टम भाव में स्थित हर्षल गुरु के साथ ये हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो लॉन्ग टर्म में अच्छे लाभ मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में आप दोनों में जो हार्मनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य की छोटी मोटी समस्याएं सामने आ सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके घर के बड़े बुजुर्ग रहेंगे, उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। उनके साथ आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड किसी प्रकार के डॉक्यूमेंटेशन के काम आज के दिन नहीं करना। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती है। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, आपकी ट्रैवलिंग वगैरह ज्यादा हो सकती है। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में छोटी मोटी परेशानियां सामने आ सकती है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, छोटी मोटी तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि।
कुंभ राशि में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्याएं ज्यादा सामने आ सकती है, ध्यान रखिए। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर के जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना, दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर से शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्ट्रेस, फ्रस्ट्रेशन, टेंशन आज के दिन बहुत ही ज्यादा देखा जाएगा। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन हाथ में नहीं लेना। उसी प्रकार फ्रस्ट्रेशन में जाके कोई गलत निर्णय लेने की संभावना काफी ज्यादा बन रही है, तो खुद पर नियंत्रण रखना ज्यादा आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था 17 सितंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।